हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sonu online Guru में। आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड का सबसे बड़ा त्यौहार chatt puja special सामान्य ज्ञान। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में सबको जानकारी होनी चाहिए। तो आइए देखते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, chatt puja मनाने का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? आपके ऑप्शन है ए फसल के मौसम का जश्न मनाने के लिए, बी सूर्यदेव की पूजा करने के लिए, सी गंगा नदी का सम्मान करने के लिए, डी भगवान शिव की पूजा करने के लिए। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी सूर्यदेव की पूजा करने के लिए। chatt puja मनाने का प्राथमिक उद्देश्य होता है सूर्यदेव का पूजा करना। Question number two, Chhath Puja मुख्य रूप से किन भारतीय राज्यों में मनाई जाती है? आपके ऑप्शन है A Bihar, Uttar Pradesh, Jharkhand, B Punjab, Haryana, Gujarat, C Paschim Bengal, Odisha, Assam, D Kerala, Tamil Nadu, Karnataka. आपका सही जवाब होगा option number A Bihar, Uttar Pradesh और झारखंड। chatt puja मुख्य रूप से भारत के बिहार, उत्तर प्रदेश और झारखंड राज्य में मनाई जाती है। Question number three, Chhath Puja के किस दिन भक्त डूबते सूर्य को अर्घ देते हैं? आपके ऑप्शन है ए पहला दिन, बी दूसरा दिन, सी तीसरा दिन, डी चौथा दिन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी दूसरा दिन। chatt puja के दूसरे दिन भक्त जो है वो डूबते हुए सूर्य को अर्घ देते हैं। Question number four, Chhath Puja उत्सव आमतौर पर किस नदी से जुड़ा हुआ है? आपके ऑप्शन है A Yamuna, B Ganga, C Brahmaputra, D Narmada. आपका सही जवाब होगा option number B Ganga. Chhath Puja का उत्सव आमतौर पर गंगा नदी से जुड़ा हुआ है। Question number five, Chhath Puja कितने दिनों तक मनाई जाती है? आपके ऑप्शन है ए तीन दिन, बी पाँच दिन, सी सात दिन, डी चार दिन। इस क्वेश्चन में बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी चार दिन। chatt puja का जो उत्सव होता है वो मुख्य रूप से चार दिन का होता है। इसे अगर विधिवत किया जाए तो चार दिन तक chatt puja मनाया जाता है। Question number six, Chhath Puja के दौरान आमतौर पर कौन सा खाद्य पदार्थ चढ़ाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए खीर, बी ठेकुआ, सी पूरनपोली, डी लड्डू।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी ठेकुआ। छठ पूजा के दौरान आमतौर पर ठेकुआ खाद्य पदार्थ बनाया जाता है और चढ़ाया जाता है। Question number seven, Chhath Puja Hindu पौराणिक कथाओं के अनुसार किस देवता को समर्पित है? आपके ऑप्शन है ए भगवान विष्णु, बी भगवान कृष्ण, सी सूर्यदेव, डी भगवान शिव। आपका सही जवाब होगा option number C Suryadev. Chhath Puja Hindu पौराणिक कथाओं के अनुसार सूर्य देवता को समर्पित है। Question number eight, Chhath Puja के दौरान भक्तों द्वारा पानी में खड़े होकर सूर्य को अर्घ देने की रस्म का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है ए आरती, बी अर्घ, सी प्रदक्षिणा, डी धूप दर्शन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अर्घ देना। छठ पूजा के दौरान भक्तों द्वारा पानी में खड़े होकर सूर्य को अर्घ देने की रस्म को अर्घ देना कहा जाता है, जो कि शाम के टाइम पानी से और सुबह के टाइम दूध से दिया जाता है। Question number nine, Chhath Puja के दौरान भक्त कितने घंटे या कितने दिनों तक उपवास रखते हैं? आपके ऑप्शन है ए बारह घंटे, बी चौबीस घंटे, सी छत्तीस घंटे, डी अड़तालीस घंटे। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी छत्तीस घंटे। छठ पूजा के दौरान भक्त जो है वो छत्तीस घंटे का उपवास रखते हैं। Question number ten, Chhath Puja के दौरान महिलाओं की पोशाक के साथ अक्सर कौन सा रंग जुड़ा होता है? आपके ऑप्शन है ए सफ़ेद, बी लाल, सी पीला, डी हरा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी पीला। छठ पूजा के दौरान महिलाओं की पोशाक के साथ अक्सर पीला रंग का जुड़ा होना शुभ माना जाता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से कौन छठ पूजा के दौरान चढ़ाया जाने वाला पारंपरिक प्रसाद नहीं है? आपके ऑप्शन है ए फल, बी गन्ना, सी चावल और अनाज, डी मिल्क शेक। आपका सही जवाब होगा option number D milk shake. Chhath Puja के दौरान चढ़ाया जाने वाला पारंपरिक प्रसाद जो है वो मिल्क शेक नहीं है। Question number twelve, Chhath Puja चंद्र कैलेंडर माह के किस दिन से शुरू होती है? आपके ऑप्शन है ए कार्तिक माह का पांचवा दिन, बी कार्तिक माह का छठवां दिन, सी माघ माह का पहला दिन, डी श्रावण माह का दसवां दिन।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कार्तिक माह का छठवां दिन। Question number thirteen, Chhath Puja Suryadev के किस स्वरूप को समर्पित त्यौहार है? आपके ऑप्शन है ए सूर्य का प्रकाश, बी सूर्य की उपचार शक्ति, सी समृद्धि को बढ़ावा देने के लिए सूर्य की ऊर्जा, डी सूर्य की बीमारियों को ठीक करने की क्षमता। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, समृद्धि को बढ़ावा देने के लिए सूर्य की ऊर्जा। छठ पूजा सूर्यदेव के जो स्वरूप होता है वो समृद्धि को बढ़ावा देने के लिए सूर्य की ऊर्जा को समर्पित त्यौहार है। Question number fourteen, Chhath Puja का त्यौहार किस धर्म के लोगों द्वारा मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए सिख धर्म, बी हिंदू धर्म, सी इस्लाम धर्म, डी ईसाई धर्म। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी हिंदू धर्म। छठ पूजा का त्यौहार मुख्य रूप से हिंदू धर्म द्वारा मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से कौन छठ पूजा का महत्वपूर्ण प्रतीक है? आपके ऑप्शन है ए कमल, बी शंख, सी कलश पानी का बर्तन, डी मोरपंख। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी कलश पानी का बर्तन। छठ पूजा के दौरान जो है कलश जो होता है वो पानी का बर्तन होता है जिसमें कि पानी लेके औरतें घाट पर जाती हैं, वो छठ पूजा का महत्वपूर्ण प्रतीक होता है। तो दोस्तों ये था यूपी, बिहार और झारखंड में मनाया जाने वाला सबसे बड़ा त्यौहार छठ पूजा का टॉप फिफ्टीन gk question. Chhath Puja लगभग सभी के घरों में मनाया जाता है, तो इसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो जाता है। तो आपको ये हमारी छोटी सी क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ आप लोग बेल आइकॉन भी प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे चैनल पर आने वाले सारे इंपॉर्टेंट वीडियोज आप लोग आसानी से देख सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.